तो नवस्ते बढ़ाम हमके साइड अलियादों सबके गोडशों के गोड़ लगतानी और बहुत प्यारा हमार शिनेमा जॉनरलों के इंतिजार बहुत दिन सरला वह इंतिजार खतम हो गई और साथ तारीक हमनी के आल ओफर इंडिया कलकत्ता से लेके नैपाल से लेके राजस् में कितना लग रहा है जब से सिनेमा हॉल बंद हुए है उसके बाद पहली बार ऐसा अशर प्राप्त हुआ है बस मैं अपील यही करना चाहता हूं कि आप लोग अगर मल्टि प्लेक्सों में जाकर और इस सिनेमा को असिरवाद और प्यार देजीए का तो इतना तो जरूर है कि हमारी सिनेमा का भी वो अस्थान जो हम साउट से लेकर हिंदी तक का करते हैं तो यह बहुत काम ऐसे लोग हिमत कर पाते हैं और हम रोसंद सर को धन्यवाद देना चाहते हैं किरोसंद सर ने अपने सिनेमा को एक बेटी की तरह परवर्ष जिस तरह होता है बेटे की परवर्ष जब हम करते हैं उसी तरह एक भेटे की तरह परवरी सी सिनेमा को किया हिनों ने और हम लोगों ने भी कोशिस की है कि इस सिनेमा को कितना बहतर किया जाहे हो कास्मीर की शूट हो या यूपी का हो या मुंबई का हो या जहां भी हमने चाहे हो आयुध्या का हो बड़े बड़े गाने भी जो हैं रिचा जीने गाया है इसका हमारे गैलास खेर दिलर पाजी और हमारी रती में जो की बहुत सेरियल की बहुत टॉप की आर्टिस्ट हैं और डाइना खान जो की एक खुबसूरती की खजाना है जो हमारे सलमान सर के साथ एक अमीद भट्यचारिया जिन्होंने मीर सर हमारे साउट से एक भिलेन है उसमें अमीद तिवारी जी जो की रडी रोठोर में आपने देखा होगा तो बहुत सारी चीज़े इसमें है और सबने बहुत मेहनत किया है तो मैं कोशिश करनगा कि रती जी को एक बार जोड़ू उसमें रती पांडे जी किधर है ताकि आपको मिलाओं अब बहुत प्यारी आर्टिस्ट हैं कमाल की एक्ट्रेस हैं वो कि अभी क्या हो मैं उनको रिक्वेस्ट भेजा हूँ ताकि वो भी आये और हम दोनों बात करें और आप लोगों का इंटरेन करें तो ऐसे भी हम आई रहे हैं पर मोशन करने हर जगा और आप लोग भी मल्टिपलेक्स में हर जगा कि अबवेदेक्स लग रहे क्या है सिझे मकूला कि और अपकी नजरों में नहीं आप हैं जब के रखकों को मेरी तरव से प्रणाम बोल दू पहली बार भोचपुरी दर्शकों से मिल रहे हो कि तो बहुत अच्छा लगार इस दिन का मैं बहुत एक वश्ट से इंतजार कर रही हूँ आपका तो हक बनता है क्योंकि आप पतना से है और हमारी गुपाल गन से है थाइक थाइक यू सो मच पूरा इंडिया नहीं लेकिन आप चल रही है ना बिल्कुल हम सब आ रहे हैं पूरा इंडिया नहीं लेकिन नहीं लेकिन आदे इंडिया का तो शायद गर्मी में दोरा करी लेंगे इस बार इंडिया गुम जाओंगा तो आपके साथ हम लोग भी घूम रहे हैं और ये फिल्म से जुड़ना ही मेरे लिए तो बहुत ही बड़ी बात है तो आपके माध्यम से बता दू कि ये मेरा सपना एक भोजपूरी फिल्म करने का क्योंकि जब मैंने इंडस्ट्री जॉइन किया तो हर कोई बोलता था कि भोजपूरी क्यों नहीं करती हो इतना लेठ हो गया तो बोलते लिए अंदेर आया है दुरूस्ता है तो आया भी तो एकदम धमाके के साथ आरह है हम लोग और पहली पिच्चर है मेरी भोजपूरी की और मुझे लगता है कि भसपूरी में पहली बार बनी है तब भी नी आया या बजट इस बहुत प्रमोशन है इसार के कंपनी कर रहा है और हमारे रोशन सर सरमीला दिदी इन दोनों का जब रुपता है अपने एक बेटे की तरह इस सिनिमा का हिस्सा बने और मुझे मज़ा आ रहा है कि मुझे इतने भव्य तरह के साथ 200 सिनिमा से ज्यादा चाहे मल्टी प्लेक्स हो चाहे सिंगल थेटर हो हर जगा कोशिस हमारी सब की है कि और खास करके रोशन सर की कि उन्होंने हर जगा अपने इंपूट को अपने काफी काफी महनत लगी है काफी में बात तो में जो हमारे करता घरता हो है रोशन सर शर्मिला जी प्रिमांचु जी तो है ही है हम लोगो को निखारने के लिए लेकिन इन दोनों का स्पेशल थैंक्स बोलना चाहूँगी कि इनकी वजह से शायद में पोछपूरी इंडस्ट मतलब कभी मुझे ऐसा लगा नहीं कि मैं एक सूपरस्टार के साथ काम कर रही हूँ या ऐसा खुछ घमांड है बिलकुल नहीं मैं हर बार जो भी इंटर्वी होते है तो मैं बोलती हूँ कि एक्टम ऐसा लगता कि घर में मानी हम अमना फैमिली के बीज में बाली है अब गा अब जाती नहीं होता ह onlyogeneous अब क Sunda कर जैने नहीं पर नहीं जारूरी है कि हम पाटा यहाँ हुए है बाई अश्रह मेरे वर रहा के हम लिए पड़ोषी बनी हाँ पड़ोषी बनी जा आप दो सोगल बनी सब काफी एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है और हम लोग अपका अपका भासा है भजपूरी आपका ये लॉंग वेज है तो आपको क्या फील हुआ बहुत अच्छा बोल तो रही हुआ कि ममी बोले कि ये पापा भी बोले कि टो खुणका बोल मैंना अच्छा ग्मुली एक ही जाल होले लोकाहै मेला को एक जो बोल्ध अक्रेदार कि मुझे itt ति चरण आठब उन खिर्दार boleh साझी है इतने अच्छ अच्छे सीन्स बीदिफ shift जहां पर मेरे चारेक्टर को निखानने के लिए टेवार मेरे परफॉर्मन्स this के लिए अच्हे है सीन्स जो कि आप सpekto भी मिलेगा और गाने इतने ब्यूटिफुल है, जो कि अगर लोगों का प्यार थीटर तक आने में अगर सफलता हमें मिली, लोगों का अगर जबुता जी से लोगों का एक है क्यार कब आएगी कब आएगी, क्योंकि बुग मुझे तो मैसस करते हैं कि भाया कब आएगी रंगदेबसंती, बस इंतिजार खता में भाई 7 जुन को हर जगह लग रही है धाईसो से ज़ादा से ज़ादा देमा गरे में और मल्टि पूर्स में लग रही है तो इसके लिए और हमारे एरारोड में लग रही है city max, आपके हमारे घर से बगल जहां में रहता हूँ टो हुआ पतना भी जा रहे हैं सिट को पतना गरे महरे करने के लिए अच्स पतना वाशियों को भी अब बताने हैं विर पतना के बाद हम लोग हर थेटर में सप्राइज विजिट भी देने वाले वा healthcare टे नहीं है तो आप पताईए शेसारी जी आपको कैसा लगा हिंदी इंडस्ट्री की एक हिरोईन के साथ काम करके डाइना भी थी अभी जाइना हमारे बीच में आई नहीं है बड़ा फोल करना पड़ता है अर हमारे लिए कोई भासा माईने नहीं रखता है लेकि जिस भासा के है कोशिस तो हमारी यही है कि उस भासा को जितना बड़ा हो सके हम करें और हमारी कोशिस भी रही है कि एक सिकायद्law को ना कि यार saudable कि यार ए-सी नहीं है तो पिलिए में और मुंबई में निशाद सिर्मा मुल्टि फ्लेक्स में ग्रांट रोड में अधिनिटी में भी लग रहा है अधियरी तो बहुत है मुझे लगता है कि वसंद्थ सर का यह जो आइसान हम कलाकारों पे है यह हमेशा बना रहे है और ऐसे पर डूसर हमेशा बग इतना इंपूट जो होता है न बहुत कम लोगों का होता है तो बस पहली बार ऐसा हो रहा है तो मैं तो यही कहूंगा अपनी जनता से कि जो मुंबई में है जो कलकता में है जो जैपूर में है जो रायपूर में है जो चर्थिसगड में है या जहां जहां भी मल्टिप्लेक है कोशिष है रोशन सर्की है भी और कर भी नहीं है हर जगह तो बहुत कौम से उसर मिलता है अब लोगों का जगर प्यार मिल गया तो मुझे लगता है कि हमारी भी सिनेमा बहुत जल्दी एक साउथ इंडिस्टी की तरह अपना रूप बदलेगी और उस टाइब का सिनेमा बन मैं आपकी तारिफ में बताना चाहूंगी कि आपने जितनी महनत इस मुवी में की है मतलब यहां पर सबसे बड़ा चालेंग्स था क्लाइमेट चालेंग्स जो बूलते हैं हमने थंद भी देखी गर्मी भी देखी और बरसांग भी देखा स्पेशली आपने तीनों वेदर दो तीन महिनों में ही सारे वेदर इनों ने देख लिए और जो महनत है तो अपने बार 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 करके बतलब और मैं तो तीन दिन बार पाँची जब मैंने इनकी खालत देखी और यह इंसान इसा बंदा है जो सोता ही नहीं है बिल्कुल भी तो मैं हमेशना यहीं बोलते सुबह सुबह उड़के जिम जाना अपनी बोडी का फिटनेस का ख्याल रखना फिर शूटिंग पे जाना इतने एक्स्ट्रीम क्लाइमेट में शूट करना यह बहुत ही कमेंड़ जॉब है और यह एक अच्छे अक्टर की निशानी है तो के लोगों के लिए एक उसकभरी ह तो लाखों लोग मेरे पीचिये थे और उनका खास करके मेरे पास निवेदन था कि भई आप बैरेकपूर में लगवाई तो कलकत्ता बैरेकपूर में भी शिनेमा पना लग रहा है तो और आप बहुत प्यारी हैं अपको और बहुत क्यूट हैं और बहुत जहनत बहुत अब आप से सिखने को भी मिला कि आप आप डरता था मैं अप अब आप कुछ भी रही कब आप काईधा कर देंगी पता ही नहीं चलता था यह सब आप लोग के साथ की बाते आप लोगों तो आप लोगों ने इतना हर्प किया इसले शाए वैसे सीन अच्छे निकल किया हैं अब होता है कि जैसे reaction मिलता है वैसे दुसरे actor react भी करता है तो इतने action हर कोई कलाकार मैं तो दंग रहे कि हर एक कारेक्टर जितने भी कलाकार है वो सारे मंझेवे हैं और ऐसा बिलकुल फील और किसी का retake अगर होता है तो वो शाएद एमोशन के ऐसा निए कि इसको acting नहीं किसी को बोल नहीं सकते हैं जब ही ने अच्छा काम किया है बहुत महनत किया इसपेशली सारी जीने काफी की है यह उनकी मूवी है हम लोग तो चाट चान लगाई पनी हमने खली बस एक चाना भाड नहीं फोड़ सकता है और सबने तेन परसेंट की चाहिए ओ ओ क्राउड के हम जब लंडन में भाइया से बात किये थे तो हम ने कहा कि इसी कहाने पर गाम तो भाई इसके लिए पर्डूसर कौन होगा तो बहुत मानना पड़ेगा हमारे प्रोडूसर साहब को मतलब जिगर है उनके पास अगर उनको बोले कि भाई सीन में चौपट चाहिए वह तुर तरह से वास्केल में वह रिलीज करवारे हमारी मूवी यही बहुत बड़ी बात है और शायद इससे बहुत ही बड़ा बूस मिलेगा अगर अधाई हजार सिनेमा बढ़े लेकि अगर अधाई सो सिनेमा हाउस फूल हुआ तो मैं वादा को हूँ कि यही रोशंसर कल अधाई सिनेमा हौल के साथ लग रही है सिने माई तो आप लोग इतना प्यार दे però कि आज हम 2800 सिनेमा हौल में है कल 58000 सिने महाल में कल 5000 बढ़े तो बढ़ाना हमारे जनता के उपर है हम तो बहुतर काम ही कर सकते हैं यह एक बस अपने भासा को सरफ हमारा ही नाइवलके मुझे कि पुरे बस्पुरी समाज का है दई तो बनता है कि अपने भासा के लिए जितना हो सके आप थोड़ा सा अपना एनर्जी लगा देंगे तो साइध हमारा सिनेमा और बेहतर हो जाएगा बिल्कुल बिल्कुल और यह पूरी पारिवारी फिल्म है और सब को यही हम लोग कि क्या मानुदषा होती हैं सयोhmen को जानना बहुत जरूरि है क्यों कि वह आज है तो हम सुरक्षित है यह देश के प्रती बहुत कम ऐसी चीज़े बंती है जो देश के भविश्य के लिए और एक सहेनिक कितने कस्टों में अपने जीवन को चलाता है और अपने परिवार को चलाता है साइद एक आम अदमी नहीं समझ पाता तो हमें इस सिनिमा को देखने से एक फाइदा तो जरूर होगा कि अपने साहिनिकों के प्रति जो सम्मान और प्यार है सब के मन में हैं लेकि मुझे लगता है सिनिमा के बाद और बढ़ेगी तो मेरी कोशी सब हम सब हम जो सिन सिनिमा किये हैं आप लोग अपना प्यार हो अशिरबात देकर और सिनिमा को हमारे मेहनत से जादा आप दे दीजिए ताके हम इससे भी बड़ा सिनिमा रोशन सर से बोल के बनवाए और आप सर का मनुरंजन करें बिल्कुल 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 प्रिमान शिर कहा ठुपे उनके भी कुछ बुलबाया जाए तो इस फिल्म ऐसा क्या है तुम क्या बताओगी कि यह लोग आएंगे किसले रंग बसंदी देखना हैंगे यह हमारी फिल्म है हम तो फिल्टरेंगे सब होगा लेकिन खासियत क्या है वो तुम लोग बताओगी तो जादे बहतर रहेगा क कि जो ओडियंस दूर हो चुकी है या जो आना नहीं चाहती है तो वो भुषपुरी फिल्म देखने आये जिसके लिए हमारे प्रायस है सर ने रोशन सर ने मल्टिप्लेक्स में लगाया ताकि प्रॉपर इंवयर्मेंट मिले वो सारी चीजे मिले एट्मॉस साउंड है तो स अधिन आचाहोगी कि ताकि ओडियंस तुमारी बातों से कन्वींस और तरन अप करे तो अधिवादे तो आपने बता ही दी है और मैं कहूं कि मैं अगर इस फिल्म से जूर रही हूं जो कि बहुत सारी बिहारी अक्टर्स हैं बहुत बड़े बड़े नाम के नाम चीन अधिवाओ के कारएं तो अधिवाओ के कारएं तो अगर अगर इस फिल्म से जुड़ी हूं तो मेरे अंदर भी बहुत सारे सवालात थे मैं बहुत क्वेस्टें लेकिन ऐसी कुछ भी चीज नहीं है इस मुवी में जहां पर हमें एक बड़नामी का समना करणा गड़े या ह में कोई कुछ उम्यूथा की कुछ बोल सके ये सिमिलरली वैसी ही बॉलीवड मुवी एक अथी कासी हाई बजटेड और क्वालिटी वाली मुवी है जहां पर I think best cinematography है इसमें अमारे साउथ के वासुसर भी है camera DOP हमारे अक्टर सारे मन्झेवे कलाकार है इसमें से कुछ कला देखिए हम बिग बजटेड इसकी है बोल रहें क्योंकि उस जगह जाने के लिए रिस्क और गट्स चाहिए उस प्रोडूसर को बनाने के लिए मुझे यह लगता है कि Cinema को क्यों आना चाहिए लोगों को देखने के लिए क्योंकि ऐसा quality वाला cinema बहुत कम बनते है और इतना हिम्मत करने वाला पडूसर बहुत कम लोग है दूसरे छीज कि इस कहानी का जो सार है कि ए कहानी ऐसी कहानी है कि एक फाजी की जो कहानी होती है जिंदगी में एक फाजी पूरे देश को अपना परिवार मानता है पूरे समाज को अपना परिवार मानता है क्योंकि उस सिर्फ अपने परिवार के लिए नहीं लड़ता है अपने परिवार के सिर्फ रोजी रोटी ठीक है दो पैसे कमा रहा है no doubt but मुझे लगता है कि उसके साथ उसकी जीमेदारी एक फोजी की जीमेदारी होती है ना वो देश के लिए होती है अपने परिवार के लिए नहीं क्योंकि वो पूरी देशी उसका परिवार होता है और वो कितने कस्ट में कितने प्रॉब्लम से जूज के अपने देश की र और देश की उन्नति के लिए सिनेमा देखना चाहिए और देश अपना कहा है और अपने देश को पैसे बचाया जा सकता है चाहिए वो हमारी emotion को हो या हमारे मुभबत को हो या हमारे उर्जा की हो तो वो सारी चीजे जो है ना इस सिनेमा में एक परिवार से लेकर एक देश से लेकर एक देश भक्ति से लेकर एक बलीदान तक हर वो चीज emotions दिखाएगे आए emotion कही ना कहीं परिवांसु सर ने उसको उसमें प्यरोया है और हमारे राइटर से लेकर जितने भी लोग है नहीं सबने एक छोटी-छोटी चीजी है अपने emotion के लिए अपने परिवार के लिए अपने देश के लिए अपने देश के लोगों के लिए तो उसारी चीजी इसलिए मुझे लगता है कि एक ही cinema इतने सारे पैके हैं emotion से लेकर रिष्टू से लेकर हर उस चीजों को और क्वालिटी जो है आपको इतनी इंप्रूवड मिलेगी मैं वही कहते हो कि एक इंसान है जो बदलाव ला सकता है तो वह इंसान आ चुका है और हमारी पूरी तीम अब आ चुकी हो बदलाव लाने के लिए तो आइ तिंक वही बदलाव आपको दिखेगा इस सिनेमा के थू बोजपूरी में बहुत बड़ा आने होती है इसमें यह होती है इसमें पूर चीछे होती है इसमें साउंड चीक नहीं होता गाने चीक नहीं होते अच्छे सूट नहीं होते बजट नहीं होता वो सारी इतना तो जरूर देखने के बाद इतना तो जरूर एक बुलेंगे तो अईसे भी बनती है क्या आपको इतना तो लगे तब आपको लगे कि आपकी भुषपुरी परगिरस कर रहेगी और इस परगिरस में मुझे लगता है कि हमारे जनता का बहुत बड़ एकदान होना चीछ अगर इस सिनेमा को अगर लोगों ने प्यार दे दिया असरबाद दे दिया तो मुझे लगता है कि हम भी कोशिष कर सकते हैं कि हम साउथ की तरह पचास तो यह हिट होगी ही और मेरे खियाल से इस सिनेमा के बाद जितने भी भोशपुरी आक्टर्स हैं जो बाहर काम कर रहे आउट अप दिस इंडस्टी ये जूड़ेंगे जरूर भुझपूरी करेंगे हम वो चीजी तो है यह तो जरूर कि यह थिली में यार क्या भुझपूरी में ऐसे काम भी होते हैं क्या तो टेकनिकल वाईज यह मुझे लगता है बजट वाईज यह रिलेजिंग का अभी करने के लिए इसको जितना हो सकते आप एक वर एक कंपलेट फैमिली फिलिम से लेकर देश के हित में जो चीजी होती है और एक पाउजी को अपने देश के हित में क्या करना चाहिए और एक पाउजी अपने देश के हित में क्या कर सकता है और क्या करता है वो सारी चीजे कही न सबसे अपील कर रहा हूं और साथ तारी को ये लग रही है और इधर आईये सार इनके बारे मम इतनी तारीफ सरहें कंसे रहों उनको भी तोगिया अरे अरे में करता धरता हमारे आईये सर अब यलो में देखें इसी को कहते हैं टीम बिना बताए हम लोग सेम कलर में सबस्क्राइब करता है कि अपनी फैमिली को एक होती है नेता को ये होता है जो देश के लिए काम करता है अब इतने सारे लोगों में हीरो कितने होंगे ज्यादा ज्यादा दोस्तों होंगे सारे लंगेज मिला दे लेकिए एक सो चालिस कोड़ जनता है तो भाई हमें जीमेदारिया में लिए है तो हम कोशिस है और सर ने जीमेदारियों को बखो भी किया है तो मैं एटसर फाइन को कि इन्हों ने इतनी प्यारी सिनेमा और इतने बीग बजट का बनाने का हिम्मत किया ये कामलीय तारीफ उसके पीशे मेरी हिम्मत कहा है वह बताऊंगा चुकि खेसारी बाई इतने बड़े स्टार है आपको पता है इनके इतने बड़े फालोवस थैं ऐसा करेंगे और हम चाहे लोगों से रिक्वेस्ट करें कि आप हमारी हिम्मत पढ़ा है कि हमने अगर ये फिल्म बनाई है तो अगर आप देखेंगे तो आप अपनी भोजपूरी के देखेंगें तो उसको दूर करने के बिलीज करें कि हम बताए कि नहीं, हम भी अच्छी फिल्म बनाते हैं, हमारी वीचित भीची है, हमारी बच्छी बेश्बूरी हमारी अच्छी है जो कि उनोंने वे गदर सारे रिलिश किया था जवान तक सारी फिल्म उन्होंने रिलिश किया थे तरह पिर अपने लोगों को हम चाहर है कि यूद देखें जो भोजबरी को प्यार करते हैं और भोजपुरी को आगे बढ़ाना चाहते हैं इसलिए हम पूझे हम पूझे हम पूझे हम आपको आपको मैं थांक्यू बोलना चाहूंगी और हम सभी अज मतलब अक्टर्स वी अर्वेरी ग्रेक्पू थांक्यू तो आप चाहते हैं तो नहीं.. वे finans One, Just One.. बईस्त मूझे को spotlight ही थे क्योंकि अगर नहीं होते तो यह पहल आई पहल ऑर पहल करने वाला इंसान.. वो हम नहीं.. ऐस बीडर्याँ है А gotta be.. तो व्होगत रजशावड रे दूशा जैए.. मैंने मुला भई आभ हम सब को पहल करना चाहिए जया लगना चाहिए तब ही होगा बदलाव आप भीर फिस इंडिस्ट्री खु़िए पढ़ा के लिगांग हमारे इंडस्ट्री आगे बरे उनके पास हम पहुँचें, उनके साथ इंट्रेक्ट करें, तो हम हर देखिए हम कहाँ आपाते हैं, बट हर एरिया में हम आज हर लोगों ने अपने भासा को बढ़ा करने की कोशिस किया है, तो अगर स्टार आकर अगर कर रहे हैं बेहतर फिल में तो वहां के लोग भी उस ची पैसे कमा ले, तब तो कमा ही लिए, अब तो घर भी है, गारी भी है, पैसे भी है, नाम भी है, सब कुछ तो होई गया, तो अब अपने भासा को कितना बढ़ा कर सकें, वो कोशिस हम सब की रहनी चाहिए, और मुझे लगता है, अगर हम आगे आए हैं, तो मैं तो यही अप कितने बार मेरे आंग उठे टूट गे छूने के लिए, कभी कोई पकरता है, चोड़ता ही नहीं, तो वो एक महत्मत है, उनका है, के मेरे प्रती जो सने है, प्यार है, पस मैं वही चाहता हूं कि आप लोग जहां भी, आप पता करिए, कहां कहां लगी है हमारी सिनेमा, और ह सहर में लगी है, इंडिया के करीब करीब, तो आप पता करिए, मल्टी प्लेक्स में लगी है, हर जगा सिनेम पॉलिस में लगी है, तो मुझे लगता है कि आप लोग अगर जागरूप हो जाएं एक बार, अपने भासा के लिए, खिषारी के लिए नहीं जागरूप होना है आपको अपने भासा के लिए जागरूफ होना है कि नहीं हम भी दुनिया को बताएंगे कि हमारे भजपुरी सिनेमा भी 50 को रो का बिजनेस करती है तो अगर हम अगर चाह दें तो हम यह कर सकते हैं लेकि अगर इमारी जनता चाहे तो मुझे लगता है हमारी भजपुरी बहु हो लोकेसं से लेकर गाने से लेकर मिजिक से लेकर बैक घ्राउंड से लेकर एक्टर से लेकर एक्टर्स तक हर आदमी ने कोशिस किया और व्यहतर करने की अपना जो छमता है सब के अंधर उसने सबने अपना इस्तमाल किया है तो बस हम आप जनता से यह अफिल करना चाहते हैं कि आप लोग पहली बार एक बार भजपुरी को बढ़ा करने के लिए आए हॉल सिनेमा हॉल में और दिखा दिजे कि नहीं हमारी भजपुरी छोटी नहीं है और जब यह काम अगर मुझे लगता अगर रंद हम लोग साथ तारी को फाइनली आ रहा है जितने भी मेरी ओडियंस है जो भगवान सुरूपी जनता है जो मुझे प्यार करती है मैं सबसे अपील करना चाहता हूं साथ को आप भी अपने नजदीकी सिनेमा हॉल में जाईए और बताईए कि भजपुरी आपकी यहां नहीं और यहां हमारे दिल में है अपने मा के लिए और अपने मा को बचाने के लिए हम किसी भी हाल तक जा सकते हैं किसी भी हाल तक कि हर मल्टिप्लेक्स में और अजिया में दिखरी है तो यह आप घूफ्य होगी और अपको प्राइट फील हो गा पराओ फील होगा हुद़े कहां थे हमारी ची यह अन की अधिकर हुआ अच्छा हो तक है हमारी चीलों जिखरे को अपना ख्याल रखिए और हम भी बिदा ले रहें और वा साथ तारी को रंदे बसंती को आप इतना प्राइब के हम लोग गदग हो जाए और अपना यहां पोँचे तो अब हमारी कोशिस यहां तक थी अब आपकी कोशिस है अपने रहासा को और उपर ले जाने के लिए और थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू